आज हम लोग जानेंगे CMS के बारे में डिटेल में A to Z. Hi guys, मेरा नाम है KRIPESH Adwani। यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स होस्टिंग के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग जानेंगे CMS के बारे में सब कुछ ए टू जेड। ये वाला जो टॉपिक है ये बिगनर्स के लिए रहेगा, लेकिन ये टॉपिक इंपॉर्टेंट भी है। बहुत सारे लोग सीधे इसको जंप करके डायरेक्टली पहुँच जाते हैं एंड then आगे जा करके कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जितने अच्छे से आपके बेसिक्स क्लियर होंगे उतना ही आपको आसानी रहेगी आगे कुछ भी नया सीखने में रिलेटेड टू दिस फील्ड। तो आज हम लोग जानेंगे content management system के बारे में, देखेंगे इसके प्रोस कॉन्स, एग्जांपल्स, कौन सा यूज़ करना चाहिए, क्या प्राइसिंग रहेगी, कैसे create करना है, सब कुछ आज के इस video में। इससे पहले मैं CMS समझाऊं, पहले ये समझते हैं कि अगर website हमें डेवलप करनी हो बिना CMS के तो हम लोग कैसे डेवलप करते हैं। हम लोग यूज़ करते हैं H T M L, C S S, JavaScript, media management करते हैं, सर्वर ट्रांसफर, ये सारी चीज़ें हम लोग मैनुअली करते हैं। हमें पूरा स्क्रैच से लेकर के website बिल्ड करनी रहती है। तो जब आप लोग content management system का यूज़ करोगे तब ये सब आपको नहीं करना पड़ेगा। content management system का मीनिंग इसके नाम में ही छुपा हुआ है, जो आपके कंटेंट को मैनेज करने में हेल्प करता है। जो भी आपका कंटेंट रहता है वो डेटाबेस में सेव हो जाता है एंड डेटाबेस से एक प्रेजेंटेशन लेयर के थ्रू सामने डिस्प्ले होता है। तो इस सिनेरियो में आपको मैनुअली website को डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, स्क्रैच से कोड करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। सिर्फ कोई भी एक CMS ले लो, उस पर एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस रहता है जहाँ पे हम लोग ड्रैग एंड ड्रॉप करके या फिर कुछ कंटेंट को टेक्स्ट फॉर्मेट में डाल के उसके थ्रू हम हमारी website बना सकते हैं। बेसिकली बिना कोडिंग नॉलेज के आप लोग अपनी website बना सकते हो, वो होता है CMS के थ्रू। तो CMS यहाँ पर काम कैसे करता है, इसका हम लोग क्विकली एक डेमो देख लेते हैं। ये एक website है, ये एक ब्लॉग है जो कि मैंने बनाया है वर्डप्रेस के थ्रू। तो बैक एंड पे कैसे दिखता है, बैक एंड पे कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ पर इसका डैशबोर्ड रहता है, यहाँ पे पोस्ट वगैरह रहती है। तो अभी मैं बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाऊँगा, इसका मैंने एक अलग से video बना के रखा है वर्डप्रेस ट्रेनिंग प्रोग्राम करके। इफ यू आर इंटरेस्टेड आप लोग वो जाके देख सकते हो। क्विकली बता देता हूँ कैसे CMS काम करता है। तो जैसे यहाँ पर मुझे अगर कुछ भी edit करना है, जैसे मेरी ये वाली इसमें से मान लेते हैं ये मेरी एक पोस्ट है, ठीक है। तो ये जो पोस्ट है फ्रंट एंड पे ऐसे दिख रही है और बैक एंड पे मैं कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे edit कर सकता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पे सारे टूल्स अवेलेबल हैं, फॉर्मेटिंग बार अवेलेबल है, इमेज को इंसर्ट करना मेरे लिए काफ़ी ईजी हो जाता है। इमेज इंसर्ट करने के लिए बस मुझे यहाँ पे जाना है and then I can insert an image, media से इमेज इंसर्ट कर सकता हूँ और जो भी मुझे यहाँ पर ऑप्शन चाहिए वो सारे यहाँ से ईजिली इंसर्ट हो सकते हैं। तो ये काम होता है CMS का, ईजिली कंटेंट को मैनेज करना। मैं अपनी पूरी website को ईजिली कस्टमाइज़ कर सकता हूँ, मैं इसके कलर्स वगैरह चेंज कर सकता हूँ। ये सब एक यूज़र इंटरफेस के थ्रू हो रहा है। मैं जाके बैक एंड पे CSS के थ्रू कोड नहीं कर रहा हूँ कि मुझे इसका बैकग्राउंड कलर यहाँ से चेंज करना है, ब्लू करना है, डार्क ब्लू करना है, फॉन्ट कलर चेंज करना है, फिर फॉन्ट चेंज करना है। ये सब एक कस्टमाइज पैनल के थ्रू हो रहा है, CMS के थ्रू हो रहा है, कोई भी यहाँ पर कोडिंग नहीं हो रही है। WordPress is one of the most popular CMS out there. एक और एग्जांपल देता हूँ मैं, वो है विक्स का। विक्स में ये मेरा बैक एंड है, हम लोग जाते हैं edit साइट के ऊपर। सो ये रही मेरी website, ये विक्स के थ्रू बनी है। विक्स भी एक CMS प्लेटफॉर्म ही है। अब अगर मुझे यहाँ पे कुछ भी ऐड करना हो तो मैं ऐड पे क्लिक कर दूंगा and then let's say I want to add a text, तो मैं इसको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा जहाँ पर भी मुझे चाहिए।
इस तरीके से पूरा सिस्टम यहाँ पर वर्क करता है। सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप से ही मैं पूरा ये अपनी website को कस्टमाइज़ कर सकता हूँ, मुझे कोडिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है। वो काम होता है CMS का। अब कुछ पॉपुलर CMS के बारे में जानते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे एक रिपोर्ट है W three techs dot com की तरफ से, जिसमें हमें पता चलता है कि वर्डप्रेस है जो है वो सबसे पॉपुलर CMS प्लेटफॉर्म है। इसका जो मार्केट शेयर है वो है 64.3%, फॉलोड बाय शॉपिफाई। ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, अगर आपको ई कॉमर्स website बनानी है तो शॉपिफाई उसके लिए अच्छा है। देन विक्स, स्क्वायर स्पेस, दोनों website बिल्डर है। लेकिन जो हमारे पास सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर है वो है वर्डप्रेस का, 64.3% फॉर वर्डप्रेस। अब CMS से यहाँ पे किस तरह की website बन सकती है? स्टैटिक website बन सकती है, blogs, forums, e commerce, online courses, membership websites, portfolio websites, ये सब CMS के थ्रू बनाई जा सकती है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि CMS हमें कौन सा चूज़ करना चाहिए हमारी website के लिए। इट टोटली डिपेंड्स कि आप लोग किस तरह की यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो, क्या रिक्वायरमेंट है आपको। ई कॉमर्स की रिक्वायरमेंट है, ब्लॉग की रिक्वायरमेंट है, सिंपल पोर्टफोलियो website चाहिए, कम्युनिटी फोरम चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट है। तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, काफ़ी डिटेल्ड टॉपिक है। अगर आपको, अगर आप लोग स्टार्टिंग में कंफ्यूज हो तो just look at your competitors website, कुछ कॉम्पिटिटर्स देखो वो लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, वही सेम प्लेटफॉर्म भी आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। स्टार्टिंग में वो यूज़ करो and down the line you will automatically figure it out कि कौन से ऑप्शंस आपके लिए अच्छे रहेंगे। अब CMS को यूज़ कैसे करना है, हर CMS यहाँ पे डिफरेंटली यूज़ होता है। स्क्वायर स्पेस, विक्स आपको डिफरेंटली यूज़ करना पड़ेगा, वो website बिल्डर है, ड्रैग एंड ड्रॉप सपोर्ट करते हैं। वर्डप्रेस एक सेल्फ होस्टेड प्लेटफॉर्म है, WordPress डॉट ओ आर जी, उसके लिए यहाँ पर आपको होस्टिंग भी लेनी पड़ेगी, डोमेन भी लेना पड़ेगा, देन वर्डप्रेस इंस्टॉल करना पड़ेगा। वर्डप्रेस को कैसे यूज़ करना है उसके लिए मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, ये आपको मिल जाएगा, आई बटन पे मैं लिंक कर दूंगा, जहाँ पे मैंने वर्डप्रेस को लेकर के पूरा ए टू जेड गाइडेंस दी है। और अगर आपको अपनी website बनानी है वर्डप्रेस पे, अगर आपको अपना ब्लॉग बनाना है तो उसके लिए मेरा एक कोर्स भी है, this is the course, lightning blogs के नाम से कोर्स है। If you want you can take this. और यहाँ पे मैंने बताया कि स्पीड कैसे लानी है, सिक्योरिटी कैसे लानी है, कैसे मॉडर्न लुक देना है, सब फ्री थीम्स और फ्री प्लगइन का यहाँ पर यूज़ करके। ये आपको फ्री में भी मिल सकता है। अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से Cloudways होस्टिंग जाके परचेस करोगे तो ये वाला कोर्स आपको फ्री में भी मिल जाएगा। अब अगर इसकी मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो again C M S to C M S depend करेगा कि उनकी प्राइसिंग क्या है। जो पॉपुलर CMS है उसकी मैं आपको रफली एक प्राइसिंग बता देता हूँ। जैसे विक्स की जाएंगे तो विक्स की यहाँ पे one eighty five rupees per month से स्टार्टिंग है इसकी। देन स्क्वायर स्पेस यहाँ पे थोड़ा एक्सपेंसिव साइड पे हो जाता है, डॉलर सिक्सटीन पर मंथ से स्टार्टिंग है इसकी। एंड अगर आपको वर्डप्रेस की तरफ जाना है तो वर्डप्रेस एज अ सॉफ्टवेयर तो फ्री है, लेकिन आपको यहाँ पर होस्टिंग और डोमेन परचेज करना पड़ेगा, जिसकी minimum cost at least two thousand rupees per year तो आपको लगेगी। मैंने डिटेल्ड रिव्यूज़ बना के रखे हैं विक्स का, स्क्वायर स्पेस का, वर्डप्रेस की रियल कॉस्ट क्या आती है, उन सब के लिए मैंने डिटेल्ड वीडियोस बना के रखे हैं। अगर आपको और डीप में जानना है तो वो भी जाके देख सकते हैं। Now let's come on to the advantages की CMS के एडवांटेजेस क्या होते हैं। सबसे पहला, कोई भी कोडिंग नॉलेज की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है, ईजिली ड्रैग एंड ड्रॉप आप लोग कर सकते हो।
सेकंड, बहुत सारे प्लगइन्स एंड एक्सटेंशंस आपको मिल जाते हैं कस्टमाइज़ करने के लिए। फॉर एग्जांपल, मैंने एक website बनाई वर्डप्रेस के थ्रू, मुझे शेयर बटन चाहिए तो उसका मुझे प्लगइन मिल जाएगा, उसका एक्सटेंशन मिल जाएगा, जिसके थ्रू वो वाली फंक्शनैलिटी मैं अपनी website में डाल सकता हूँ। तीसरा रहता है ईजी कंटेंट मैनेजमेंट। ईजीली आप लोग ब्लॉग्स को मैनेज कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो, मीडिया को मैनेज कर सकते हो। CMS में यह बहुत ईजी हो जाता है। Fourth is it is affordable. If you are developing a website through a developer जो स्क्रैच से बनाएगा उसको, तो आपको काफ़ी हैवी Price उसकी पे करनी पड़ सकती है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे CMS है तो इसकी Price आपको इतनी नहीं पे करनी पड़ेगी, आप लोग किसी डेवलपर को हायर नहीं कर रहे हो। फिफ्थ, कस्टमाइजेशन के इसमें ऑप्शन है, इसको आप लोग कस्टमाइज कर सकते हो, स्केल कर सकते हो आपकी नीड के हिसाब से। सिक्स्थ इज यूजर मैनेजमेंट। आप लोग डिफरेंट यूजर्स को ऐड कर सकते हो, देन उनको डिफरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज दे सकते हो कि one can manage blog post, किसी को पब्लिश करनी है, किसी को अपडेट करनी है, एंड कोई सिर्फ कमेंट्स देख रहा है, कोई सिर्फ वर्डप्रेस का डैशबोर्ड देख रहा है, तो you can have different users in your CMS। कुछ डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करी जाए तो ब्लोटवेयर आपको देखने को मिल सकता है। जब आप लोग अपनी website को स्क्रैच से डिज़ाइन करते हो तो सिर्फ वही फीचर्स डालते हो जिसकी आपको रिक्वायरमेंट रहती है, लेकिन जब आप लोग CMS का यूज़ करते हो, टेम्पलेट्स का यूज़ कर सकते हो, थीम्स का, प्लगइन्स का, तो बहुत बार ऐसे भी रहता है कि बहुत सारे ऐसे भी फीचर्स आ जाते हैं जिसकी आपको रिक्वायरमेंट नहीं रहती है, तो वो थोड़ा ब्लोटवेयर आ जाता है CMS के अंदर। सेकेंड है सिक्योरिटी रिस्क, क्योंकि यहाँ पर आप लोग एक्सटेंशंस का यूज़ करोगे, प्लगइन्स का यूज़ करोगे, अगर वो प्लगइन्स अपडेट नहीं हुए हैं या फिर उसमें कुछ वल्नरेबिलिटी है तो थोड़ा बहुत सिक्योरिटी रिस्क रह सकता है। Third is learning curve. Although यहाँ पर आपको कोडिंग सीखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन एम एस वर्ड जितना भी ईजी नहीं है कि बस खोला और टाइप करना शुरू कर दिया। आपको यहाँ पे थोड़ा उसको सीखना पड़ेगा, थोड़ा उसका इंटरफेस सीखना पड़ेगा, फीचर्स सीखने पड़ेंगे, तो एटलीस्ट यहाँ पर आपको एक हफ्ते का टाइम लगेगा ये सारे फीचर्स सीखने में। सो आई होप आपको CMS यहाँ पे समझ में आ गया होगा। I tried my level best कि मैं यहाँ पे सारी चीज़ें आपको ईजिली एक्सप्लेन कर पाऊँ, क्या है, कैसे वर्क करता है, फंक्शनैलिटी, प्राइसिंग, कॉन्स, प्रोस, सब कुछ मैंने आसान भाषा में यहाँ पर एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। If you have any doubts do leave in the comment section below. Bottom line, अगर आपको पॉपुलर वाला चाहिए, WordPress is the most common one, बहुत सारे लोग वर्डप्रेस ही यूज़ करते हैं, मैं भी वर्डप्रेस ही यूज़ करता हूँ। ई कॉमर्स के लिए शॉपिफाई है, और अगर सिंपल पोर्टफोलियो वेबसाइट्स वगैरह बनानी है तो विक्स स्क्वायर स्पेस एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। So that is it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा for more interesting videos, and I will see you guys in the next one. Goodbye.